सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सौरभ है और आप देख रहे हैं ऑफिशियल रोम। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप किस तरीके से Realme U1 हो चाहे 1 हो, उसमें से आप किस तरीके से पैटर्न लॉक को इजीली रिमूव कर सकते हैं। सो मेक श्योर कि इस वीडियो को आप लोग पूरा ध्यान से देख लीजिएगा और बिना फ़ोन को ओपन किए, अगर आपको फ़ोन खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही पॉइंट को शॉर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी और आप इजीली अपने फ़ोन में से FRP लॉक को रिमूव कर सकते हैं। अगर आपको मॉडल चेक करना है कि आपका कौन सा मॉडल है तो आपको इमरजेंसी के अंदर जाना है और इमरजेंसी के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है star hash eight double nine hash और उसके अंदर आपको सॉफ्टवेयर वर्जन दिखेगा। सॉफ्टवेयर वर्जन के अंदर जाके आप चेक कर सकते हैं कि इसके अंदर कौन सा वर्जन अवेलेबल है। सो चलिए अपने सिस्टम पे चलते हैं और एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब भी आप अपने फ़ोन को कनेक्ट करेंगे पीसी से तो वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन दोनों को एक साथ प्रेस करके ही सिस्टम से कनेक्ट करना है और फ़ोन को स्विच ऑफ करने के बाद ही आपको ये सारी प्रोसेस करनी है। तो चलिए अपने सिस्टम पे चलते हैं। तो सब सो गाइस, सबसे पहले आपको फाइल्स डाउनलोड करनी पड़ेंगी जो कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में इजीली मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे तीन फाइल्स मिल रही है, वहाँ पे भी आपको थ्री फाइल्स मिल जाएंगी, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको डिवाइस मैनेजर को ओपन कर लेना है, जिससे कि आपको ये पता चलेगा कि आपका जो फ़ोन है वो कनेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यहाँ पे आपको सबसे पहले एस पी टूल डाउनलोड करना पड़ेगा और सारी की सारी फाइलें मैं अलग अलग प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे कि ईजी हो जाएगा। आप देखते हैं मैं Oppo का फ्लैशिंग टूल ओपन कर रहा हूँ, जो कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में ईजिली मिल जाएगा। और उसके बाद आपको जो भी फाइल्स हैं वो सेलेक्ट करनी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, डी ए फाइल सेलेक्ट करना है। ये सारी की सारी फाइल्स आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद आपको स्कैटर फाइल को सेलेक्ट करना है, तो स्कैटर फाइल हम सेलेक्ट कर लेते हैं। ये रही Realme U1 की फाइल। उसके बाद आप यहाँ देखते हैं कि फॉर्मेट के ऑप्शन में जाना है, मैनुअल में जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे स्कैटर फाइल को लेफ्ट क्लिक करके नोटपैड प्लस प्लस से खोल सकते हैं या फिर मैं अलग से कोड प्रोवाइड करा दूंगा वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे आपको यूज़र डेटा सर्च करना है और यहाँ पे आपको ये फिजिकल स्टार्टिंग एड्रेस को कॉपी करना है और अपने जो, जो यहाँ पे एस पी टूल है उसके अंदर जाके आपको बिगिनिंग एड्रेस पे पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको सेकंड कोड को कॉपी करना है और सेकंड कोड को कॉपी करके आपको लेंथ फॉर्मेट लेंथ के ऊपर पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे अब सबसे बड़ा काम आता है कि आपको एम टी के ऑथेंटिकेशन को बाईपास करना है। तो यहाँ पे आपको एम टी के ऑथेंटिकेशन बाईपासर टूल को ओपन कर लेना है, जो कि एम टी के वर्जन फोर है। सो गाइस, यहाँ पे आप देखते हैं टूल ओपन हो चुका है। यहाँ पे मैं मैनुअली सेलेक्ट कर लेता हूँ M T six seven seven one का और यहाँ पे मैं स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। सिंपल है, आपको वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन दोनों को, वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन दोनों को एक साथ प्रेस करके फ़ोन को कनेक्ट करना है। सो गाइस, जैसे कि आप यहाँ देखते हैं हमारा जो ऑथेंटिकेशन है वो बाईपास हो चुका है, यहाँ पे बाईपास हो चुका है ऑथेंटिकेशन को। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको मिनिमाइज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे जो पोर्ट नंबर है थ्री है और यहाँ पे ऑप्शंस के अंदर जाना है, कनेक्शंस के अंदर जाना है, यूआर्ट के अंदर आपको सबसे पहले तो रेट फुल कर देना है रेट्स को और यहाँ पे कॉम को थ्री सेलेक्ट करके स्टार्ट के बटन पे प्रेस कर देना है। जैसे आप प्रेस करेंगे तो आपका जो यहाँ पे एड्रेस है वो फॉर्मेट हो जाएगा। मात्र दो एम बी का एड्रेस होता है, उसमें भी पर्टिकुलर एड्रेस होता है और वो फॉर्मेट हो जाएगा। तो चलिए अपने फ़ोन की तरफ चलता हूँ और मैं दिखाता हूँ कि मेरे फ़ोन में से जो पैटर्न लॉक है वो रिमूव हुआ है। सो गाइस, यहाँ पे हमारा जो फ़ोन है वो ऑन हो रहा है, तो यहाँ पे हमें वेट करना पड़ेगा।
सो, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में से जो पैटर्न लॉक था वो पूरी तरीके से रिमूव हो चुका है, चाहे पासकोड है वो भी आप रिमूव कर सकते हैं इसी मेथड के थ्रू। अब यहाँ पे आप हमेशा याद रखिएगा कि आपके फ़ोन में FRP लॉक ज़रूर मिलेगा, आप चाहे आगे बढ़ा लीजिए। तो सिंपल सा मेथड है कि इससे बढ़िया है कि आपको सीधे जाना है इमरजेंसी के अंदर और यहाँ पे आपको टाइप करना है star hash eight one three hash, तो आपका जो FRP लॉक है वो यहीं पे बाईपास हो जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ देखते हैं नॉट साइन इन का ऑप्शन आ रहा है, पर यहाँ पे ये बाईपास हो चुका है। तो हमारे फ़ोन में से FRP लॉक भी रिमूव हो चुका है, पैटर्न लॉक भी रिमूव हो चुका है। और ये फ़ोन है Realme U1 है। अगर आप Realme 1 में करना चाहते हैं तो इसी मेथड का यूज़ करके Realme 1 में भी कर सकते हैं। अगर आपका C P U M T six seven seven one है तो आप इजीली इसी मेथड का यूज़ करके अपने फ़ोन में से पैटर्न लॉक या फिर FRP को रिमूव कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये हमारी छोटी सी वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्त का जरूर शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.